सो हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Students Life में। सो बच्चों, कल 30 अप्रैल है और ऐसा न्यूज़ बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हुआ है कि 30 अप्रैल को Cbse Class 10th और 12th दोनों ही क्लासेस की रिज़ल्ट 30 अप्रैल को एक ही दिन में निकाल दिया जाएगा। तो क्या कल Cbse 10th और 12th दोनों ही क्लासेस की रिज़ल्ट निकल रही है? और अगर निकलेगी तो कितने बजे निकाला जाएगा और नहीं निकलेगा तो फिर आगे कब निकाला जाएगा? तो इन सब चीज़ों के बारे में अभी आगे मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो को पूरा शुरू से लास्ट तक देखते रहना। और हाँ देखो, जब रिजल्ट निकलने वाली रहती है ना तो कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा डरे हुए होते हैं। तो मैं आप लोगों को सबसे पहले यही चीज़ बताना चाहूँगा कि डरना नहीं, और मे बी कि आ, कुछ परसेंट कम आ जाए आपके फ्रेंड सर्किल में से तो घबराने की बात नहीं है। आपने बहुत सारे ऐसे रिजल्ट देखे होंगे बड़े-बड़े सेलिब्रिटी के, जिसमें आप देखे होंगे कि उनके मार्क्स कम आए हुए रहते हैं, लेकिन मार्क्स आपका मैटर नहीं करता है। मैं पहले आप लोगों को बताऊंगा, बताना चाहूँगा कि परसेंटेज चाहे कितना भी आए, मार्क्स आपके कितने भी आए, डिमोटिवेट आप लोग बिल्कुल भी मत आना रहना, क्योंकि आगे आप लोग को और बहुत सारे ऐसे मौके मिलने वाले हैं। ठीक है, तो ये तो आपकी खैर पहली सीढ़ी है जहाँ से आप आगे बढ़ रहे हो, अपने कैरियर की शुरुआत करने जा रहे हो। ठीक है, तो यहाँ से आप आगे दिन ब दिन तरक्की करते जाओगे, तो इसी वजह से पहली बार है, हो सकता है कि किसी का कम किसी का ज़्यादा आ जाए, तो नर्वस नहीं होना है। ठीक है, सबसे पहली चीज़ तो ये। अब देखो, कुछ स्टूडेंट्स के कुछ कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर बाय the way अगर मेरा किसी सब्जेक्ट में क्रॉस लग जाता है, मैं फेल हो जाता हूँ। जैसे कि एक uh, कुछ कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे पर्सनली इंस्टाग्राम में भी मैसेज किया था कि सर uh, मुझे डर लग रहा है कि मैंने इंग्लिश की जो एग्जामिनेशन से मेरी अच्छी नहीं गई थी, तो क्या मेरा एडिशनल सब्जेक्ट के मार्क्स मतलब जुड़ सकते हैं, मैं पास हो सकता हूँ। देखो, मैंने पहले भी आप लोग को ये चीज़ बताया था कि इंग्लिश जो होता है वो लैंग्वेज सब्जेक्ट होता है और लैंग्वेज सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट के साथ रिप्लेस नहीं किया जाता है। ठीक है, और दूसरी चीज़ मैं एक चीज़ आप लोग और बताना चाहूँगा कि लैंग्वेज पेपर में जल्दी बच्चों को फेल भी नहीं किया जाता है। तो अगर आपने 15-20 मार्क्स का भी लिख कर आया है ना, तो भी आपको मतलब Class 10th में हो तो आपको पास कर दिया जाएगा। तो इसके लिए बिल्कुल भी घबराना नहीं है, टेंशन नहीं लेना है। ठीक है, आपको पास किया जाएगा, हाई चांसेस रखो कि आपको फेल नहीं किया जाएगा। और रहा सवाल कब रिप्लेस होता है, देखो रिप्लेस होने के दो पॉसिबिलिटी हैं। अगर आपका मैथमेटिक्स या फिर सोशल साइंस या फिर साइंस जैसे सब्जेक्ट में अगर आपका क्रॉस लगता है, आपको उसमें आप पासिंग मार्क्स नहीं ला पाते हो, तो अगर आपने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लिया हुआ है, कंप्यूटर एप्लीकेशन लिया हुआ है, तो वहाँ से वहाँ से आपके जो मार्क्स होते हैं वो रिप्लेस हो जाते हैं। ठीक है, लेकिन एक कन्फ्यूजन यहाँ पे स्टूडेंट्स का ये भी रहता है कि सर मैंने संस्कृत भी लिया है और हिंदी भी लिया है, मैंने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर एप्लीकेशन नहीं लिया है, तो क्या आ, संस्कृत या फिर हिंदी में से मेरे रिप्लेस हो जाएंगे? तो वहाँ पे वो रिप्लेस नहीं होता है। ठीक है, वहाँ पे वो रिप्लेस नहीं होता है। संस्कृत और हिंदी में से जो जिस भी सब्जेक्ट में आपके ज़्यादा मार्क्स आएंगे तो वो आप लोग को दे दिया जाएगा, जिसमें कम आएगा वो कम, मतलब वो आपका साइड हो जाएगा, मतलब वो आपका एडिशनल हो जाएगा, और मेन सब्जेक्ट वो हो जाएगा जिसमें आपके ज़्यादा मार्क्स आएंगे, तो वो उसके लिए है। समझ में आ गया होगा। और रहा सवाल रिजल्ट का कि कल 30 अप्रैल को रिजल्ट निकाला जाएगा कि नहीं निकाला जाएगा। देखो Class 12 की अगर हम बात करें तो जैसे आपको पता ही होगा कि एग्जामिनेशन ही है जो कि 5 अप्रैल को ख़त्म हुआ था, ठीक है, आपको पता ही होगा Class 12 की जो एग्जामिनेशन है वो 5 अप्रैल को ख़त्म हुई थी। और अगर 30 अप्रैल का बात करें तो यहाँ से यहाँ तक में मात्र 25 दिन का ही समय हो रहा है। तो 25 दिन ना उनको सिर्फ कॉपियों की चेकिंग करने में ही लग जाती है, ठीक है, 20 से 25 दिन कॉपियों की चेकिंग में ही लग जाती है। तो Class 12 की रिजल्ट आने का कोई भी पॉसिबिलिटी कल नहीं है। वहीं अगर Class 10 का बात करें तो Class 10 की रिजल्ट निकाली जा सकती थी, लेकिन ऐसा बराबर देखा जाता है कि Class 10 के रिजल्ट को बाद में Cbse निकालती है, पहले Class 12 के रिजल्ट को निकालती है, तो उसके अनुसार टेंथ की भी रिजल्ट कल नहीं निकाली जाएंगी, ठीक है। और अगर देखो आगे कभी भी रिजल्ट आपकी निकलनी भी रहेगी ना, मे बी कि हो सकता है, देखो Cbse क्या है ना, कभी भी कुछ भी डिसीजन ले लेती है। अब जैसे इस साल क्या किया गया है कि जैसे आपको पता ही होगा कि जो भी बच्चे 2023 में इस साल बोर्ड एग्जामिनेशन ऑलरेडी दे चुके हैं, जो अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, उनको अच्छे से पता है कि उनकी जो सैंपल पेपर है वो लगभग सितंबर के महीने में आई थी। लेकिन इस बार देखो Cbse ने क्या किया है कि सिलेबस और सैंपल पेपर एक साथ रिलीज़ कर दिया है, जो कि आज तक कभी ऐसा नहीं होता है, हुआ था। तो Cbse कभी भी कुछ भी कर देती है। तो हो सकता है कि जो आज तक कभी नहीं हुआ था कि टेंथ की रिजल्ट Cbse हमेशा से ही बाद में देती थी, पहले ट्वेल्थ की रिजल्ट देती थी, तो हो सकता है इस बार टेंथ की रिजल्ट पहले दे दे, हो सकता है कल टेंथ की रिजल्ट आ जाए। तो देखो पॉसिबिलिटी कुछ भी है। ट्वेल्थ की रिजल्ट कल नहीं आएगी क्योंकि उनकी कॉपी चेकिंग पूरी नहीं हो पाई थी, मे बी कि टेंथ का रिजल्ट आना रहेगा तो आ सकता है। और अगर आएगा भी ना तो ये आप मान के चलो कि ये आपका करीब 3 बजे के बाद निकाला जाएगा, 3 बजे के पहले नहीं निकाला जाएगा, ठीक है, जो कि ये भी हाई चांसेस नहीं है, मतलब बहुत लेस चांस है कि कल रिजल्ट आपका निकाला जाएगा और ज़्यादा चांस है कि पहले ट्वेल्थ का ही निकाला जाएगा फिर टेंथ का निकाला जाएगा। तो आपकी अगर रिजल्ट कल नहीं भी निकलती है तो आप इतना मान के चलो आपकी जो रिजल्ट है वो 10 से 15 मई के बीच में निकाली जाएंगी। हो सकता है इससे आगे पीछे थोड़ा एक दो दिन इधर उधर हो सकता है, ठीक है। तो जो भी रिजल्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थे वो अभी आपको हमने दे दिए हैं, और आगे जो भी और Cbse की तरफ से अपडेट्स आएंगी, जो भी ऑफिशियल अपडेट्स आएंगी रिजल्ट से रिलेटेड, तो आगे मैं वो भी आप लोगों को बताऊंगा। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं दूसरे वीडियोज़ में बहुत ही जल्दी। Thank you, bye bye.